नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
दुमका के किशोरी मामले में तेईस को होगी पहली सुनवाई। दुमका नगर थाना क्षेत्र में पेट्रोल छिड़क कर जलाकर मार दी गई किशोरी के मामले में प्रथम अपर जिला एवं सत्र न्यायाधीश एक के न्यायालय ने संज्ञान लेते हुए पहली सुनवाई की तारीख मुकर्रर कर दी है। जानकारी के मुताबिक कोर्ट ने इस मामले में आरोपितों के खिलाफ पोक्सो एक्ट चौंतीस बाई बाईस के तहत संज्ञान लिया है। मामले में कोर्ट ने मामला दर्ज कराते तेईस सितंबर को पहली सुनवाई की तारीख तय कर दी है। विधिक प्राधिकार की ओर से आरोपितों के लिए मुहैया कराए गए अधिवक्ता को केस से संबंधित तमाम कागजातों को आपूर्ति किए जाने का आदेश भी कोर्ट ने दे दिया है। कोर्ट के आदेश के बाद अधिवक्ता को केस से संबंधित तमाम कागजातों को उपलब्ध कराने की प्रक्रिया तेज हो गई है। खूंटी में होगी कौशल विश्वविद्यालय की स्थापना। राज्यपाल रमेश बैस ने सोमवार को Jharkhand सरकार के दो विधेयकों पर अपनी स्वीकृति प्रदान कर दी है। इनमें खूंटी में कौशल विश्वविद्यालय की स्थापना के लिए कौशल विद्या उद्यमिता डिजिटल एवं स्किल विश्वविद्यालय विधेयक 2022 तथा रांची में निजी क्षेत्र में अजीम प्रेमजी विश्वविद्यालय की स्थापना से संबंधित विधेयक शामिल है। Jharkhand सरकार ने दोनों विधेयकों को विधानसभा के मानसून सत्र में पारित कराई थी। राज्यपाल की स्वीकृति के बाद विधिक विभाग दोनों विधेयक को अधिनियम के रूप में अधिसूचित करेगा। दो दिवसीय दौरे पर cm Hemant बरहेट को देंगे सौगात। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अपने दो दिवसीय दौरे पर मंगलवार को बरहेट विधानसभा क्षेत्र पहुंचेंगे। बरहेट के एसएसडी उच्च विद्यालय स्थित हेलीपैड पर दोपहर करीब एक बजे उतरेंगे। यहां पर विकास मेला व विभिन्न योजनाओं का शिलान्यास और उद्घाटन करेंगे। इसके बाद क्षेत्र की जनता को संबोधित करेंगे। लाभुकों के बीच परिसंपत्ति व नियुक्ति पत्र बांटेंगे। इसके बाद यहां से मुख्यमंत्री दोपहर अढ़ाई बजे हेलीकॉप्टर से उड़ान भरकर करीब तीन बजे गोड्डा जिले के बोआरीजोर प्रखंड अंतर्गत डुमरिया फुटबॉल मैदान पहुंचेंगे। यहां पर भी विभिन्न योजनाओं का शिलान्यास और उद्घाटन करने के बाद आम जनता को संबोधित करेंगे। सरायकेला में आदिवासी कुर्मी समाज ने किया रेलवे ट्रैक जाम। सरायकेला खरसावां जिला के आद्रा रेल डिवीजन के नीमडीह रेलवे स्टेशन को आदिवासी कुर्मी समाज के लोगों ने जाम कर दिया। आज आदिवासी कुर्मी समाज के बैनर तले रेल रोको आंदोलन किया जा रहा है। इसी क्रम में राज्य भर में समाज के लोगों की ओर से आंदोलन किया जा रहा है। प्राप्त जानकारी के अनुसार सुबह सात बजे से ही आदिवासी कुर्मी समाज के बैनर तले रेलवे चक्का जाम किया गया। सिमडेगा में बकरी चोर की शक में दो युवकों की पिटाई। सिमडेगा सदर थाना क्षेत्र के जोगबहार गांव में बकरी चोर के शक में ग्रामीणों ने दो युवकों जगदीश व जीतनाथ को पीट पीट कर अधमरा कर दिया, जिसमें से जगदीश की इलाज के लिए रांची ले जाने के क्रम में मौत हो गई।
वहीं घायल जीतनाथ का इलाज अस्पताल में चल रहा है। हत्या के आरोप में पुलिस ने एक व्यक्ति को गिरफ्तार भी किया है। बता दें, थाना प्रभारी इंस्पेक्टर दयानंद कुमार ने बताया कि घायल जीतनाथ के अनुसार 17 सितंबर की रात बंगरू घोसरा निवासी जगदीश नायक मोटरसाइकिल से उसके साथ अरानी से जोकबहार के लिए रास्ते घर लौट रहा था। इरफान अंसारी से मिलने कोलकाता पहुँचे सैकड़ों समर्थक। Jharkhand के जामताड़ा विधायक इरफान अंसारी से सैकड़ों की संख्या में महिलाएँ एवं बच्चे आज कोलकाता पहुंचकर भेंट की और उनके हालचाल की जानकारी ली। महिलाओं ने एक सुर में कहा है कि हमारा विधायक निर्दोष है और हम गरीबों का मसीहा है। हम लोग विधायक जी को वापस जामताड़ा लेकर जाने के लिए आए हैं। जनता की अदालत से बड़ा कोई अदालत नहीं है। जामताड़ा की जनता बखूबी समझ रही है कि कैसे विधायक जी को एक साजिश के तहत साजिशकर्ताओं द्वारा फंसाया गया। जनता उन्हें कभी माफ़ नहीं करेगी। विधायक जी के बिना पूरा क्षेत्र में सन्नाटा है। हम सभी को विधायक जी की कमी खल रही है, इसलिए हम सभी लोग कोलकाता आए हैं और विधायक जी को लेकर जाएँगे। हावड़ा से रांची आ रही शताब्दी ट्रेन पर पत्थरबाजी। हावड़ा से रांची आ रही शताब्दी एक्सप्रेस ट्रेन पर उपद्रवियों ने पत्थरबाजी की है। मिली जानकारी के अनुसार हावड़ा से आ रही इस ट्रेन पर Jharkhand के झालदा के पास उपद्रवियों ने इस घटना को अंजाम दिया है। बताया जाता है कि झालदा के पास पहुँचते ही इस ट्रेन पर उपद्रवियों ने पत्थरबाजी शुरू कर दी। हालाँकि इस घटना में किसी भी यात्री को चोट या घायल होने की सूचना नहीं है। बताया गया कि हावड़ा से रांची आ रही शताब्दी एक्सप्रेस ट्रेन संख्या बारह जीरो उन्नीस के बोगी संख्या ई दो में पत्थरबाजी की गई है। आज कई ट्रेनें रद्द। त्योहारी मौसम के बीच Jharkhand, बिहार और बंगाल जाने आने वाले हजारों यात्रियों की मुश्किलें आज बढ़ गई है। रेलवे ट्रैक पर सुबह से शुरू हुए धरना प्रदर्शन के कारण रेलवे ने दर्जनों ट्रेनों को रद्द कर दिया है। 20 सितंबर की सुबह धनबाद आने वाली झारग्राम धनबाद मेमू नहीं आई। अब दोपहर में धनबाद से चलने वाली मेमू भी रद्द कर दी गई है। इस ट्रेन के रद्द होने से धनबाद से बोकारो, टाटा और बंगाल के कई शहरों तक पहुँचने वाले यात्रियों को परेशानी झेलनी होगी। सुबह चलने वाली चक्रधरपुर गोमो एक्सप्रेस आज रद्द कर दी गई है। इस वजह से दोपहर तीन बजकर पंद्रह मिनट पर गोमो से खुलने वाली ट्रेन भी रद्द रहेगी। Jharkhand के विद्यार्थियों को नवंबर से मिलेगी छात्रवृत्ति। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने Jharkhand के स्कूली बच्चों को प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति का भुगतान नवंबर महीने से करने का निर्देश दिया है। राज्य में पहली बार प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति की राशि में बढ़ोतरी की गई। बता दें, यह राशि बढ़ाकर पंद्रह सौ रुपये, पच्चीस सौ रुपये और चार हज़ार रुपये कर दी गई है। छात्रवृत्ति देने के लिए बच्चे का बैंक में खाता और आधार से लिंक होना अनिवार्य नहीं होगा। बच्चे का खाता नहीं होने पर उनके अभिभावक के बैंक खाते में छात्रवृत्ति की राशि भेजी जानी है। इसके लिए बच्चे के नामांकन के दौरान ही उसके अभिभावक का बैंक अकाउंट की जानकारी ले लिया जाएगा।
गढ़वा में नाबालिग लड़की को अगवा कर तीन दिनों तक किया दुष्कर्म। Jharkhand में दलित व आदिवासी नाबालिग लड़कियों के साथ दुष्कर्म एवं सामूहिक दुष्कर्म की घटनाएं लगातार सामने आ रही है। एक बार फिर मानवता को शर्मसार करने वाली घटना गढ़वा जिला से सामने आई है। यहाँ विशेष समुदाय के युवक द्वारा एक दलित लड़की का अपहरण कर उसके साथ तीन दिनों तक दुष्कर्म किया गया। रेप की घटना को अंजाम देने के बाद लड़की को डरा धमकाकर छोड़ दिया गया। बताया जा रहा है कि गढ़वा जिले के बरडीहा थाना अंतर्गत एक गांव से अनुसूचित जाति की एक नाबालिग बच्ची का अपहरण कर तीन दिन बाद मुक्त करने का मामला प्रकाश में आने के बाद क्षेत्र में तनाव का माहौल है। तीन दिनों तक कब्जे में रखने के दौरान उक्त नाबालिग लड़की के साथ दुष्कर्म भी किया गया। शराब दुकानों में प्रभारी और सहायक बनने के लिए स्नातक जरूरी। Jharkhand में राज्य सरकार के उत्पाद विभाग की ओर से शराब दुकानों का संचालन किया जा रहा है। राज्य सरकार अपने स्तर पर एक मई 2022 से दुकानों का संचालन कर रही है। इन दुकानों के संचालन के लिए दुकान के प्रभारी और सहायकों की बहाली की जाती है। राज्य सरकार की ओर से इसके लिए कुछ शर्त निर्धारित की गई है। रांची जिले के ऐसे दुकानों के प्रभारी और सहायकों की नियुक्ति के लिए रांची जिला प्रशासन ने सूचना जारी की है। बता दें, रांची जिला प्रशासन ने तय शर्तों के आधार पर क्षेत्र के शराब दुकानों के लिए दुकान प्रभारी और दुकान सहायक पदों पर नियुक्ति की पहल की है। रांची डीसी द्वारा जारी सूचना के मुताबिक Jharkhand उत्पाद कारपोरेशन लिमिटेड के माध्यम से खुदरा उत्पाद दुकानों का संचालन 2022 नियमावली के तहत खुदरा शराब दुकानों का संचालन किया जा रहा है। दुकानों के संचालन के लिए दुकान प्रभारी और दुकान सहायकों की चयन सूची शर्तों के आधार पर तय करनी है। हॉस्टल से आपत्तिजनक वीडियो वायरल होने के बाद सतर्क रहने की जरूरत। पंजाब के मोहाली की एक निजी यूनिवर्सिटी के हॉस्टल से आपत्तिजनक वीडियो वायरल होने की घटना ने संवेदनशील समाज को हिलाकर रख दिया है। फोर जी से फाइव जी की ओर भागती दौड़ती सोशल मीडिया ने नई चुनौती खड़ा कर दी है। निजता पर संकट का दौर है, खासकर लड़कियों की सुरक्षा को लेकर सवाल खड़े हो रहे हैं। बदलती तकनीक के बीच अपनी निजता को सुरक्षित के लिए सतर्क होने का समय है। बता दें, हॉस्टल से लेकर शहरों के सार्वजनिक स्थानों, मॉल, दुकान में लगे कैमरे पर खुद की नज़र रखने की ज़रूरत है। यह जानना जरूरी है कि तीसरी आंख बेवजह आपकी निजता में तो नहीं झांक रही। एक्सपर्ट के अनुसार छात्राएं जिस हॉस्टल और लॉज में रहती है वहां की सुरक्षा को बारीकी से समझ ले। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.